लें जनाब, evaluation metrics में सबसे पहले हम बुलाते हैं regression के मैट्रिक्स को। स्क्रीन में शेयर करता हूं आपके साथ। Evaluation metrics हम पढ़ने वाले हैं और कौन से पढ़ने वाले हैं जो regression के evaluation metrics हैं, यानी कि जब आप regression के टास्क कर रहे होते हैं, यानी कि जब आप एक न्यूमेरिक वैल्यू को प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं, आपके पास कितनी किस्म के मैट्रिसेस या मैट्रिक्स जो हैं वो आते हैं। अब अक्सर औकात लोग जो हैं इन्हें मैट्रिसेस भी बोल देते हैं, लेकिन बेसिकली ये मैट्रिक्स से निकला हुआ लफ्ज़ है मैट्रिक्स, ठीक है। सो regression के मैट्रिक्स कौन कौन से हैं? एक होगा तो मैट्रिक्स, ज़्यादा होंगे तो मैट्रिक्स हो जाएंगे। Let's see, हमारे पास जो पहला है वो होता है मीन एब्सोल्यूट एरर। अक्सर औकात इसको दूसरा तीसरा भी तसव्वुर करते हैं, बट it's fine, हम मेजर जो हैं मैट्रिक्स उनको डिस्कस करेंगे। सो regression में मीन एब्सोल्यूट एरर क्या होता है? मीन एब्सोल्यूट एरर मेजर करता है average magnitude of the error. अब एरर क्या है? ये जो पॉइंट्स हैं ना आपके, इनकी बेस पे ये सेंटर में एक लाइन लगी है, ठीक है। आपको पता है कि इन पॉइंट्स की एक्स और वाई वैल्यू है, ठीक है, यानी कि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स एंड वाई जब हम इसको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के ऊपर ड्रॉ करते हैं। लेकिन ये जो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे ये होंगे एक्चुअल, लेकिन इसी जगह पे अगर लाइन के कोऑर्डिनेट देखे जाएं तो वो होंगे प्रिडिक्टेड। इस प्रिडिक्टेड से एक्चुअल का कितना फ़र्क है और इस कितने फ़र्क को अगर हम सभी पॉइंट्स के फ़र्क को इकट्ठा करें तो वो एरर कहलाती है, ठीक है। अब उस एरर को कैलकुलेट करने के कई तरीके हैं। पहला तरीकाकार है मीन एब्सोल्यूट एरर, जिसको मैंने बताया कि मेजर करता है average magnitude of the errors in a set of predictions without considering their direction. यहाँ पे क्या होगा मीन एब्सोल्यूट एरर में, नीचे वाला पॉइंट है या ऊपर वाला पॉइंट है, इसका ये मॉडुलस ले लेता है। मॉडुलस क्या करता है? नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर देता है। तो ये नीचे वाली वैल्यूज़ हों या ऊपर वाली वैल्यूज़ हों, डजेंट केयर अबाउट that, सिर्फ और सिर्फ इसकी एब्सोल्यूट डिस्टेंस मेजर करता है कि लाइन से इस जगह पे कितना फ़र्क है, लाइन से ऊपर कितना फ़र्क है। सो अगर हम इसको गौर से देखें तो डायरेक्शन कोई मद्देनज़र नहीं रखता, इसी वजह से ये मॉडुलस इसके फॉर्मूले में आता है। So what we can say, it's the average over the test sample of the absolute differences between prediction and actual observations. यानी कि एब्सोल्यूट डिफरेंसेस जो है, एब्सोल्यूट डिफरेंस क्या होता है जिसमें नेगेटिव ना हो, ठीक है, सिर्फ नंबर की फॉर्म में बताएं, ठीक है। Where all individual differences have equal weights. इसका फॉर्मूला है mean absolute error is equal to 1 over n summation I is equal to 1 up till until n और y I minus y hat I, और इसको हम इस तरीके से मॉडुलस लगा देते हैं, ठीक है। इस फॉर्मूले को और भी डिटेल में हम देखते हैं, लेकिन उससे पहले जो मेन चीज़ है वो ये है कि इसकी इंटरप्रिटेशन ऐसे की जाती है, लोअर वैल्यूज़ are better. जितनी आपकी मीन एब्सोल्यूट एरर कम होगी उतना आपका एरर जो है वो कम होगा। On the other side a value of zero indicate no error, अगर ज़ीरो होगी तो कोई एरर नहीं है। इसका मतलब है कि अगर ज़ीरो हो जाती है तो ये मॉडल ओवरफिट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि एरर ही कोई नहीं है। ये टेस्टिंग ट्रेनिंग डेटा पे तो अच्छा काम करेगा लेकिन टेस्टिंग पे नहीं करेगा। So we can say that हमारे पास ज़ीरो वैल्यू जब आएगी तो ये बिल्कुल हमारे पास नो एरर हो जाएगी। अब मीन एब्सोल्यूट एरर को अगर देखा जाए तो हमारे पास यहाँ पे मीन एब्सोल्यूट एरर है, तो हम क्या करते हैं 1 ओवर एन, यानी कि divide by the total number of data points. हमारा जो भी फॉर्मूला है उसको डिवाइडेड बाय एन करेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, हम सबसे पहले प्रेडिक्टेड आउटपुट देखेंगे, वो हमारे पास वाई हैट है, फिर एक्चुअल आउटपुट देखेंगे जो हमारे पास है वाई। मतलब ये कि हम एक्चुअल में से प्रेडिक्टेड को माइनस करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आया था कि प्रेडिक्टेड में से एक्चुअल को करना है या एक्चुअल में से प्रेडिक्टेड को, it depends on the formula. यहाँ पे हम देखेंगे एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड, यानी कि मैं आपको अगर इसको दिखाऊं तो एक्चुअल हमारे पास ये वाला पॉइंट है, प्रेडिक्टेड लाइन है हमारे पास, तो एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड, यहाँ से भी एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड करेंगे। सो एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड करके सभी को जमा करेंगे, यानी कि हर पॉइंट का एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड, उसका मॉड, और सभी को हम जमा करेंगे, sum of all the absolute value of residuals, इन सभी को जमा करेंगे, डिवाइडेड बाय एन कर देंगे, इससे हमें मीन एब्सोल्यूट एरर समझ आ जाएगी। It's very simple. और ये तरीकाकार हम आपको मैं ये भी कहूँगा कि किसी भी एक एग्जाम्पल लाइन को देख के मीन एब्सोल्यूट एरर जो है उसको समझें, ठीक है। सो जो मेन चीज़ याद रखनी है, low values are better, a value of zero indicates no error. और एब्सोल्यूट जो वैल्यू है आपके कभी भी माइनस में नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आप value of zero indicates no error, minus में ये हो ही नहीं सकती, ठीक है। समझ आ गई बात की। सेकंड हमारे पास है mean squared error. Mean squared error क्या होती है? Mean squared error is actually, mean squared error measures the average of the squares of errors, that is the average square difference between the estimated value and the actual value. So अगर आप गौर करें, yi यानी कि actual value minus yi hat यानी कि प्रिडिक्टेड वैल्यू। पिछली दफ़ा हमने मॉडुलस लिया था, यहाँ पे हम इसका स्क्वायर ले लेंगे, सिंपल यही फ़र्क है। यहाँ पे हमने मॉडुलस लिया था मीन एब्सोल्यूट एरर में, और यहाँ पे इसका स्क्वायर ले लेंगे, यानी कि हर एक वैल्यू के डिफरेंस का स्क्वायर लेके उन सभी को जमा करके डिवाइडेड बाय एन करेंगे तो हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर आ जाएगी। ये डिवाइडेड बाय एन का मतलब ही मीन है, ठीक है। और ये हम क्या कर रहे हैं, मीन ऑफ स्क्वायर्ड एरर। जब स्क्वायर्ड एरर ये आ रही है हमारे पास, इसका मतलब है सेंटर वाली हमारे पास एरर है, तो ये वाली हमारे पास एरर है। जब इसका स्क्वायर लेंगे तो स्क्वायर्ड एरर होगी, और समीशन करके जब डिवाइडेड बाय एन करेंगे तो ये मीन स्क्वायर्ड एरर हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह इसकी भी एरर की अगर वैल्यू आपकी लोअर होगी तो अच्छी है, अगर हायर होगी तो एरर ज़्यादा है। Mean squared error is most sensitive to outliers than mean absolute error.
अगर आपके पास मीन स्क्वायर्ड एरर आप फाइंड आउट कर रहे हैं तो आउटलायर्स अगर आपके डेटा में हैं तो मीन स्क्वायर्ड एरर वहाँ पे खींची जाएगी। ये वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि क्योंकि आउटलायर्स जो होते हैं वो मीन को अपनी तरफ खींचते हैं, ठीक है, स्क्यू कर देते हैं। इसी वजह से मीन स्क्वायर्ड एरर जो है आउटलायर्स की वजह से अपनी अपनी तरफ वो खींच लेंगे, जिसकी वजह से एरर ज़्यादा भी हो सकती है और एरर कम भी हो सकती है। It depends on that data set, ठीक है। सो ये बात याद रखिएगा। तो हमारे पास अगर इस स्टेटमेंट को गौर से देखें तो like mean absolute error, lower values are better, mean squared error is more sensitive to outliers than mean absolute error. चलें अब इसकी फॉर्म हम देखते हैं मीन स्क्वायर्ड एरर की, लाइक this. तो हमारे पास ये है error y I minus y hat I, यानी कि वाई आई का मतलब है original value minus y I hat यानी कि predicted value, original minus predicted value का स्क्वायर, ठीक है, यानी कि उनका जितना डिफरेंस आता है उसका स्क्वायर लेंगे और स्क्वायर लेने के बाद उसका मीन ले लेंगे, ठीक है। यानी कि जितने भी पॉइंट्स हैं सभी की ये ओरिजिनल माइनस प्रेडिक्टेड लेके उनका स्क्वायर लेते जाएंगे और फिर एट the end हम क्या करेंगे, इसका मीन ले लेंगे। तो ये कहलाएगी मीन स्क्वायर्ड एरर। तो हमारे पास दो एरर्स हमें समझ आ गई, मीन स्क्वायर्ड एरर और हमारे पास मीन एब्सोल्यूट एरर। अब आप लोगों के पास एक क्वेश्चन होना चाहिए या आपके माइंड में होना चाहिए, एब्सोल्यूट क्यों ले रहे हैं हम और यहाँ पे स्क्वायर क्यों कर रहे हैं, इसकी रीज़न क्या है? मैं मेन रीज़न आपको बता देता हूँ, आपको समझ आ जाए कि मीन एब्सोल्यूट एरर में मॉडुलस इस वजह से लेते हैं ताकि नेगेटिव वैल्यूज़ जो हैं वो पॉजिटिव हो जाएं। मॉडुलस का मतलब ही है, यानी कि ये जो मॉडुलस है, मॉड जिसे बोलते हैं, इसका मतलब ही ये नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव कर देना। और ऑन the other side जो हमारे पास यहाँ पे स्क्वायर लेते हैं, स्क्वायर का भी यही मतलब है कि आप नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव करते हैं। और स्क्वायर्ड जब हम किसी चीज़ को करते हैं, नेगेटिव वैल्यूज़ तो पॉजिटिव हो जाती हैं, but on the other side आपके पास वैल्यूज़ भी डबल हो जाती हैं। सो मीन स्क्वायर्ड एरर इस वजह से आपके पास स्क्वायर्ड एरर देती है। तो मीन एब्सोल्यूट एंड स्क्वायर दोनों का मकसद ही ये है कि हमें विदाउट एनी डायरेक्शन हमारे पास डेटा आ जाए। यानी कि अगर ये पॉइंट ऊपर से नीचे है, इसकी वैल्यू अगर 20 है और यहाँ पे प्रिडिक्टेड की वैल्यू है 16, तो 20 माइनस 16 तो 4 आ जाएगा। लेकिन इस बेचारे का क्या कसूर है जिसकी वैल्यू 10 है और यहाँ पे 16 है, तो 10 माइनस 16 माइनस 6 हो जाएगा। सो इस वजह से इस माइनस 6 को पॉजिटिव करने के लिए या तो हम मॉडुलस लेते हैं जिसमें मीन एब्सोल्यूट एरर है, या हम उसे स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। अब तीसरा मैट्रिक हमारे पास जो है वो है रूट मीन स्क्वायर्ड एरर। क्योंकि हमने हर एक चीज़ का स्क्वायर लिया था, अब उस स्क्वायर को बंद करने के लिए हम रूट ले लेते हैं उसका। जब हम मीन स्क्वायर्ड एरर का रूट ले लेंगे, अंडर रूट जिसे बोलते हैं या जज़र जिसे बोला जाता है, तो वो रूट मीन स्क्वायर एरर होगी। तो यहाँ पे root mean squared error is the square root of the mean of the squared error, ठीक है, सिंपली मीन स्क्वायर्ड एरर का स्क्वायर रूट।
It's a way to quantify the size of error made by the model. ठीक है, ये हम क्यों यूज़ करते हैं? ताकि हम क्वांटिफाई कर सकें। Basically lower values indicate better fit. RMSE is more sensitive to outliers than mean absolute error and often used when large error are particularly, particularly undesirable. So हमारे पास mean absolute error जो है वो always better result देती है as compared to RMSE। क्यों? क्योंकि ये outlier के sensitive है। Reason क्या है? क्योंकि ये mean squared error का under root है, इस वजह से हमारे पास ये भी outlier sensitive होगा। ठीक है, सो हमारे पास तीन मैट्रिक्स हो गए। पहला मैट्रिक हमारे पास है मीन एब्सोल्यूट एरर, दूसरा मीन स्क्वायर्ड एरर, तीसरा हमारे पास क्या आ गया RMSE, root mean squared error. Number fourth is आपके पास जो चौथा है वो है जनाबे वाला regression का मैट्रिक्स, वो है R squared, coefficient of determination. इसको बोलते हैं कॉफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। इसका मकसद ये होता है कि R squared represents the proportion of the variance for dependent variable then that's explained by independent variable। यानी कि डिपेंडेंट वेरिएबल का जो वेरिएंस है वो इंडिपेंडेंट ने कितना एक्सप्लेन किया है। वेरिएंस का मतलब होता है कितना डेटा वो वहां पे कैप्चर कर रहा है उसका, ठीक है, यानी कि जितनी डाइवर्सिटी है क्या सारी के सारी उसने एक्सप्लेन की है या नहीं की। इसी चीज़ को हम आर स्क्वायर कहते हैं। अगर आप याद करें तो ये कोरिलेशन की तरह ही हमें नज़र आता है जहाँ पे पियर्सन are होता है, लेकिन ये उसका स्क्वायर है बेसिकली। सो यूजुअली क्या होता है, आर स्क्वायर जो वैल्यू होती है वो 1 माइनस, अगर आप गौर करें इन अ regression मॉडल आप क्या करते हैं, 1 माइनस आपके पास ऊपर आपके पास एक स्क्वायर है और नीचे भी एक स्क्वायर है। अगर हम गौर करें यहाँ पे आपके पास जो y बार है ये मीन है ऑब्जर्व डेटा का, तो यहाँ पे अगर आप गौर करें ऊपर आपके पास जो है basically summation of 1 to n और ये y I minus y hat और उसका स्क्वायर है, और नीचे चेक करें तो आपके पास y I minus y mean यानी कि ऑब्जर्व डेटा के मीन का स्क्वायर है। सो यूजुअली आप क्या करते हैं, ओरिजिनल को प्रेडिक्टेड में से माइनस करके और ओरिजिनल को मीन ऑफ प्रेडिक्टेड में से माइनस करके इन दोनों को बटा ले लेते हैं या डिवाइड कर लेते हैं। सो यूजुअली आपके पास आर स्क्वायर इस तरीके से आ जाता है, 1 माइनस और जितना भी वेरिएंस यहाँ पे आप लिखेंगे उससे 1 की वैल्यू कम होती जाएगी। सो यूजुअली क्या होता है, इसकी वैल्यू 0 से 1 तक होती है, इससे ज़्यादा नहीं जाती। जितना आर स्क्वायर्ड 1 के पास पास होगा उतनी बेटर फिट है between the model and the data. यानी कि अगर आर स्क्वायर की वैल्यू 1 के पास है यानी कि 0.5 से भी ऊपर है, इसका मतलब यह है कि आपका डेटा जो है वो मॉडल में अच्छे से फिट आ रहा है। अगर 1 है तो इसका मतलब है कि बहुत ही आला फिट है, जो बहुत रेयर केसेस होते हैं। अगर 0 है इसका मतलब कोई फिटिंग नहीं हुई, you have to rerun the model. 0 नहीं होता अक्सर औकात, कम होता है लेकिन 0 नहीं होता। So you need to be very careful when you are dealing with R squared.
ठीक है। अब आगे चलते हैं जनाब adjusted R square. Adjusted R square क्या है? बेसिकली ये modified version of R square है जिसको एडजस्ट किया जाता है for number of predictors in the model. It accounts for the model complexity. Basically जब भी किसी चीज़ को एडजस्टेड बोला जाता है, इसका मतलब यह हम एक और उसमें एरर को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। आप कहते हैं कि आर स्क्वायर जो रिजल्ट दे रहा है ना ये बिल्कुल ठीक नहीं है, मेरे से कोई और भी गलती हुई होगी जिसको मैंने काउंट नहीं किया, उस चीज़ को एडजस्टेड बोल देते हैं। तो यहाँ पे एडजस्टेड आर स्क्वायर हमें वही शो करता है और इसका फॉर्मूला वही है 1 minus 1 minus R square और n minus 1 divided by n minus p minus 1। यहाँ पे n जो है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, p is the number of predictors. Predictors क्या होते हैं ये आपको भी पता है, जो चीज़ों को प्रेडिक्ट कर रहे हैं, यानी कि features of those x के अंदर जितने कॉलम्स हैं उनको प्रेडिक्टर्स बोला जाता है, ठीक है। तो प्रेडिक्टर्स का मतलब ये है कि जितने प्रेडिक्टर या नंबर ऑफ कॉलम्स आपके पास हैं वो कितने काउंट किए जा रहे हैं at the end of number of observations के साथ। तो हम सारे का सारा वेरिएंस जो है वो काउंट करते हैं इसके अंदर इंटरप्रेट करने के लिए। So compares the explanatory power of regression model that contain different numbers of predictor. और ये बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता एडजस्टेड आर स्क्वायर, लेकिन एडवांस लेवल पे आप देखेंगे आर स्क्वायर जो है वो नॉर्मली यूज़ होता है। So choosing the right matrix regression के अंदर हम किस तरीके से करते हैं? पहला काम हमारा होता है the choice of matrix depend on the specific requirement of the analysis and the nature of data. ये नहीं होगा कि आपको मैं कह दूं कि ये दो मैट्रिक याद रख लो that's enough, ना ना ना, ये आप पे डिपेंड करता है कि डेटा कैसा है और आप जो एनालिसिस करने वाले हैं वो कैसा है, ठीक है। सो इस वजह से आपको पता होना चाहिए कि मैट्रिक आपने कौन सा चूज़ करना है। फॉर इंस्टेंस एक मिसाल आपको दे देते हैं, if you are more concerned about outliers तो आप क्या करेंगे, मीन स्क्वायर्ड एरर और RMSE might be more appropriate, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको पता है आपके डेटा में हो सकता है कोई आउटलायर्स बच गए और आपने डेटा प्री प्रोसेस नहीं किया, तो आप मीन स्क्वायर्ड एरर और RMSE देखेंगे, जिससे क्या होगा ये जो हैं दोनों ये मीन एब्सोल्यूट एरर से थोड़ा सा फ़र्क में होंगे। सो ये आपको बताएंगे कि आपके डेटा में आउटलायर हैं या नहीं, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कोई regression प्रॉब्लम करें, अगर मीन स्क्वायर्ड एरर और RMSE बहुत ज़्यादा आ रही है या एक साइड पे खींची चली जा रही है, तो हो सकता है वहाँ पे आउटलायर्स मौजूद हों। So then you can use this MSE and RMSE. R squared and adjusted R square are useful for understanding the proportion of variance explained by the model, ठीक है। अब ये दोनों क्या करते हैं, ये आपको बताते हैं क्या जो हमारे डेटा की डाइवर्सिटी थी वो सारी की सारी मॉडल में आई है या नहीं आई। वेरिएंस क्या होता है? आपके डेटा का फैलाव, ठीक है, वो एक्सप्लेन किया गया है पूरे के पूरे मॉडल ने या नहीं, यानी कि मॉडल ने क्या सेंटर वैल्यू ली है या एक्सप्लेन किया सारे के सारे वेरिएंस को। But they don't necessarily imply that the model is accurate. तो इसका मतलब यह सिर्फ आर स्क्वायर भी इनफ नहीं है, सिर्फ MSE and RMSE भी इनफ नहीं है, सिर्फ MAE भी इनफ नहीं है। So you have to count each and every matrix there. अब यही नहीं, इसके अलावा और भी काफ़ी मैट्रिक्स मौजूद हैं आपके पास। से फॉर एग्जांपल अगर एक ही डायग्राम में मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल लीनियर regression का मॉडल है, आपके पास वाई हैट जो है वो आई का mx plus c है, यानी कि प्रेडिक्टेड लाइन है। यहाँ पे मीन स्क्वायर्ड एरर है, यहाँ पे मीन एरर है, ठीक है, एरर ऑफ मीन जो है स्क्वायर ले लिया तो इसका स्क्वायर्ड आ गया, ये मीन एब्सोल्यूट एरर आ गई, और ये आर स्क्वायर्ड है, ये वाई बार है जिसको मीन ऑफ प्रेडिक्टेड वैल्यूज़ बोला जाता है। सो सिंपल लीनियर regression में ये सारी की सारी चीज़ें इस तरह तो शो हो सकती हैं and you can take in account all these metrics, but कुछ और मैट्रिक्स भी हैं हमारे पास जो हमें याद रखने चाहिए, जैसे mean absolute percentage error and some other matrix as well. So mean absolute error, mean squared error, root mean squared error, R squared या एडजस्टेड are square, और साथ में मापे या मीन एब्सोल्यूट परसेंटेज एरर। ये कुछ मैट्रिक्स हैं जो हर regression के मॉडल के अंदर आप देखते हैं। ये सिंपल टू अंडरस्टैंड है and treat all errors equally. Mean absolute error सबसे बेस्ट है और ये सेंसिटिव नहीं होता आउटलायर्स को। जो मीन स्क्वायर्ड एरर है ये पनिश करता है लार्ज एरर्स मोर सिवियरली, ठीक है, can be disproportionately influenced by outliers. तो इसका मतलब आउटलायर्स होंगे तो मीन स्क्वायर्ड एरर एक तरफ खींचा चला जाएगा। Root mean squared error most interpretable in the original units of the output variables, और ये भी आउटलायर्स के साथ जो है वो सेंसिटिव है, but less than mean squared error but more than mean absolute error. फिर हमारे पास मेयर्स, ये आर स्क्वायर मेयर करता है कि future samples are likely to be predicted, कितने फ्यूचर सैम्पल जो हैं वो अच्छे से प्रेडिक्ट होंगे, और ये यहाँ पे इसको शो करता है। ख़ास तौर पे इसका कौन ये है कि ये इंडिकेट नहीं करता है कि अगर regression मॉडल एडुकेट भी है कि नहीं। क्यों? क्योंकि इसने सिर्फ ये बताना है कि मॉडल ने डेटा पे फिट किया है कि नहीं किया खुद को, ये नहीं बताना है कि एरर्स कितनी आ रही हैं। So you need to be very careful when you are dealing with R square. R square अकेला कुछ नहीं है until unless you have RMSE या मीन एब्सोल्यूट एरर। फिर एडजस्टेड are square है सिमिलर टू that, ये एडजस्ट करता है for number of predictors in the model. जब हाई डायमेंशनल डेटा होगा तब आप एडजस्टेड are square use करते हैं, and this can be more difficult to interpret. क्यों? क्योंकि इसके अंदर आप प्रेडिक्टर्स को भी इंटरप्रेट करेंगे और फीचर्स को भी अच्छे से उनका वेरिएंस जो है उनको इंटरप्रेट करेंगे। मीन एब्सोल्यूट परसेंटेज एरर क्या होती है? This provides in terms of percentage making it scaled independent. अब मीन एब्सोल्यूट परसेंटेज एरर जो है इसका फॉर्मूला आपने देखना है, मैं सिर्फ आपको इतना बता देता हूँ कि ये परसेंटेज के माध्यम से या परसेंटेज के तरीके से या परसेंटेज के वैल्यूज़ को यहाँ पे शो करता है, जिससे हमें क्या होता है, जो वैल्यूज़ एट the end हम देखते हैं उनमें परसेंट एरर्स आती हैं, ठीक है, मीन एब्सोल्यूट परसेंट एरर। तो this can actually be infinite और अनडिफाइंड, ठीक है, for y I is equal to 0। अगर 0 होगा वाई आई तो उसकी बेस पे ये अनडिफाइंड और इन्फिनिट भी हो सकती हैं। So these were few examples for the regression matrix. Hopefully आपको समझ आ गया होगा।
And I am really hopeful कि आपको regression मैट्रिक्स अब कुछ क्लियर ज़्यादा हो गए होंगे। इस लेक्चर को 2 से 3 दफ़ा ज़रूर देखें जो लोग बिल्कुल नए हैं और जो लोग इसको समझना चाहते हैं। रीज़न ये है कि ये सारे के सारे मैट्रिक्स जो हैं आपको समझ में आना ज़रूरी है। अब आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आपने हैंड ड्रॉन एक डायग्राम बनानी है regression की, और सिंपल लीनियर regression के साथ ये सारे जितने भी मैट्रिक्स मैंने आपको regression के बताए हैं इनको आपने कैलकुलेट करके मुझे डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर सेंड करना है, खासतौर पे वो लोग जो इस कोर्स के अंदर इनरोल्ड हैं। ठीक हो गया। Like, share and subscribe this channel please if you haven't done until now.